अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर हो आफ़ियत से होंगे। national t20 cup का पहला मैच खेलने वाले Babar Azam और पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बेहतरीन फास्ट बॉलर Muhammad Amir के माबैन कड़ा मुकाबला हुआ। जीत किसकी हुई, किसने सबसे ज़्यादा रन्स बनाए और क्या Muhammad Amir Babar Azam को आउट कर पाए या नहीं, इसकी तफसीलात आपको इस वीडियो में फराहम की जाएगी। वीडियो को मज़ीद सुनने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि जिन हज़रात ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और साथ साथ वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दिया करें। जैसा कि आप जानते हो कि Babar Azam पहले पाँच मैचेस में टीम को अवेलेबल नहीं थे, टीम काफ़ी सारी मुश्किलात के शिकार थे, लेकिन जो ही Babar Azam टीम में वापस आए और टीम की मयार बुलंद हुआ और टीम ने पहले ही मैच में अपनी फतह समेटी, जिसमें Babar Azam की बेहतरीन छियासी रन की इनिंग शामिल है। Babar Azam और Muhammad Amir के माबैन कड़ा मुकाबला हुआ। Babar Azam ने Muhammad Amir की दस बालों का सामना किया, जिसमें सिर्फ वो दो बाउंड्रियाँ लगा सके, लेकिन Muhammad Amir Babar Azam को आउट नहीं कर पाए। लेकिन काफ़ी अच्छी और बेहतरीन गेंदबाजी भी हमें देखने को मिली और Babar Azam की पुरअतमादी और बेहतरीन किस्म की बैटिंग भी हमें देखने को मिली। क्या इन दोनों में से कौन सा अच्छा खिलाड़ी और कौन सा खिलाड़ी पाकिस्तान के लिए मुफीद है, इसके बारे में अपनी राय का इजहार आप नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। मिलते हैं आपको नए आने वाली नई वीडियो में, तब तक के लिए अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखना। अल्लाह हाफिज़।